मौस्ट्रों में मौस्ट दोस्तों वेलकंप तया दर ब्लोग दुस्तों इस दवलोग में हम एक ग्रहें हैं इस मीज़नों में हम आवहें और ले खैसके चाह nesने यह गाहुज का नाम हिसो दाड मैंत मुद्स जाख मेरे तो यह अभी हम गरीबा नहीं है यह तो हम थी चल रहे हैं जिस टॉले में घर ता इनो सब्सक्क helt शेए को बोलता है हम लाला टोला तो लाला चेपी जी का गार और पोले चलते हैं उन गहर पे कैसे मतलपकर घर क्या है अभी तक उनकी आस्तेवीक घर ते उस्में rất सच रख्खा हुगा है कि लोग आप आप है और देखें वहां प्रस्ट भी बंख आक है र में है प्राभा ये प्रभा टॉष्ट है नः आपको ले चलते हैं उस ट्रस्ट पर अर उनका जो वास्ते घर है वो दिखाएंगे हम अभी सिताब दिया रहा है दिखा तर्फाण जो आप देख सकते हो यह साथ यूपी छेतर पड़ता है और बान कि धर राइड साड़ में यह भी हार चेतर पड़ता है ऐसा यह बांद है और जेपी जी का घर में हम आपो दिखाएंगे कि वो कैसे जिगा मेराते थे उनका जनम कहा हुआ था जो नया ट्रस्ट बना उस ट्र अट चलिए आप हमारे साथ ओंड़ में बने रहें व्लॉग को देखते रहें हैं दोस्तों अच्छा लगा आपको तो लाइक कर दें संस्क्राइब ज्रू करें क्योंकि तो मैं देखता हूं कि 60% लोग आइसे हैं जो मेरी वीडियो को देखतें कि जिसनुनों ने सिस्क्रा उसकता हम आगे बढ़ जैने को सपोर्ट करें दोस्तों हम आपको दिखाते हैं जो खर चलते आ चलते रास्टे में झालों ऑने चल रहें और हैं तो अब यमारी जारें लाला फारें घर जहारें अब फ्रस्ट है थामने θα पर मैं होसा में खुर और पानी चलिए दिखते हैं किपना पानी है हमारी बाइक जाई नहीं जाना पड़ेगा जो भी होगा दिखाएंगा पुछ देखने के लिए और वहां पर मेमोरियल के जो सेक्रेटरी साब जो भी है वहीं पर मुलकात होगी और इसे भी हम कुछ बाइट ले लें कुछ पूछेंगा कि यह कब से उनके साथ में थे हैं तो चलिए तुमार साथ कि सब्सक्राइड कra भी तो के लिए। फिरफ देख सकते हुआइनगयां कुछ कि आभी जड़्ज़र हालत है नाइभार्प्रेमिंट कुछ कर रही है नहीं तु कियों एसा क्या होता है कम सक Krista कम ऐसे से लोग है इसमाज को लेके चलते थे हैं वह समाज के बारे में देस के बारे में सोच्थे थे उनको मैं नेता बोलता हूं कि तो इसे नेता के लिए सरकार कुछ कर नहीं रही है तो है अब बांद से राइड साड में टर्न कर रहे हैं कि ए रोड जो है जाएगा लाला टोला कि अब देखिये बाढ़ का चेट कितना बाढ़ का पानी भरा हुआ है देखिए दोस्तों इतर में बहुत बाढ़ का पानी आप देख सकते हैं अब देख सकते ही निए तो जया कि नहीं कि हम दूसरे रास्ते से जाएंगे ट्रस्ट पर यहां से गाड़ी जो सहोगियों घुमा रहे हैं तो हम चलेंगे दूसरे रास्ते जहां देख लो आप चारों तब बाढ़ी बाढ़ का पानी है तो सीधी जो रास्ता है अगर से हम जाने वाले थे लेकिन वहीं बंद हो चुक संध्य श्राकरर आजू इसलिए हैं पानी है कि रसे रास्ता बंदंधब बंद पानी है राओ अ है कि यहीं दूसरे बंदें ट्यों। सब्सक्राइब और चैनल को सबस्क्राइब जरू करने पोकेट पिक्षर और बबूत जल्द मैं अपने चैनल पर हमराइब का पर काम भी चल रहा है जब इसकी पर काम हो जाएगा तो पिर उसकी चलेगी और चैनल पर मैं इसको रिलीज करूंगा तो दोस्तों बने रहे हैं सप्राइब करके रखें आपका भाई के चनल है सपोर्ट करें हमारे चैनल को कि एक और रास्तव हम आगे हैं यहां से टर्न ले रहे हैं अभी हम और दिखते हैं कि यह कैमरा को दिखाता हूं देखे इधर भी थोड़ा थोड़ा पानी आ गया रोड़ पे लेकि फिर भी हम इस जा सकते हैं कि दुखे इधर पूरा बाढ़ का पानी है कि पूरा बाढ़ का पानी दर आप देख सकते हूं कि यह रास्ता सिधे यह प्रकाल जी की घर के पास जाएगा कि यहां वो रहते थे जिस घर को में बतारों दोस्तों कि सुरक्षित रखा हुआ है कि लोग आए परियटक आया और इस ट्रस्ट में उनके घर को देखे कि कैसा घर है उनका जो भी पलंग था टेबल जहां पढ़ते थे जहां सोते थे उसारा कुछ वैसी के वैसी उस घर में रखा हुआ है आई एम सव आपको दिखाएंगे हमारे ब्लॉग में बने रहे हैं और चलते हैं उनके पास उनके घर के पास अच्छे तरह यह लाला टोला आ गया ना चैन चपरा है अच्छा मत यह होते हैं लाला टोला जाएंगे हां होते हैं दोस्तों इधर के एरिया कैसा है कि यह देखे पानी पानी चारो तरफ बाड का पानी देखे दरी बाढ़ का पानी हम लोग किसी के दुआर कर से पानी आ गया है तो आप देख सकते हो कि मतलों किसी के घर के तरफ से होके हम जा रहे हैं उसके दुआर से हम जाते हैं इसे रास्ता सही है साथ हम सुखे-सुखे पहुंच आए टरश्ट पे चलिए वहां चैन चपर मिल गएत अओं है कि जो ऑच्चाहू अब और रोड मेंगें हैं यहां से चाहन डुस्तर हमये गाउं कोँए मिच बूंत पानी निग कघा रहे हैं और आपको दिखाने में चलते हुए इस दिखें के लिए दिखें कैसे कैसे किता दिर में पहुंचते हैं यहां पर भी पानी है यहां पर भी दोस्तों पानी आप देख सकते हैं जैकिन बाइक निकल जाए हमारी पानी के अंदर से देखो चारो तरफ देखो दोस्तों गाड़ी का पानी में कितना घूश चुका है आप देख सकते हैं फिर भी हम निकाल ले गए यह रूट दोस्तों आइटिंग मिझे लगता है कि ट्रेश्ट पर जाएगा आए रूट जाएगा ना जो है कई टोला को एक तर्किश को बनाया गया है तो हर जोगर टोले का नाम है दोस्तों यहां पर थोड़ा साब मुझा अर्शना हो रहा तो हमाज मेरी कम आ रहे हैं कि अधि करने दुट पर ट्रेश्ट को राट जाएगा चाहां प्रूश्ट को जाता है यहां से कितना दू पड़ेगा ट्रेश्ट को यहां से दूब एगा तो जालिये को मिए अभी हम अभी हम बैजू टोला को भूंना क्या ऐसा बैजू टोलं के लिए हूं येजू ग Clark A कि कभी स्टोलिक नाम है बैजू टोला जहां आभी हम चल रहे हैं oh तो लाला टोला कहां से स्टार्ट होता है सोवा छप्राइगा उसके बाद से लाला छप्राइगा उसके बाद जाके लाला टोला है ना कि दोस्तों मेरे सस्क्राइबर ने मुझे कमेंट कि आप हेल्थ पर टीप्स दें और बताएं तो है तो है जोस्तों दोस्तों दो तरह के लोग मतलब की ब्लोग और टीप्स चाहिए उनको बजन घटाना या बजन बढ़ाना है कैसा उनको चाहिए टिप्स में कुसिस करूंगा उस तरह का वीडियो अपने चैनल पर बनाओं और आपके सामने प्रेस करूं कहा है का यह चलते हैं अभी वह बेचिटोलं खुं रहें भी शोबा चप्राग एँ दोस्तों यह जो एरिया है अभी यह सोबा चप्रा मतवा स्टार्ट हो चूगा ठीक है इसके बाद साध भी आया आएगा लाला तोला आएगा इसके बाद को लाला टोला में ट्रस्ट है आप एरिया देख रहे हो कैसा है रोड़ पर कितना कीचड़ हम आराम से बाइक चला रहे हैं ताकि बाइक हमारी सिलिप न करें तो बाइक वह राम से लाते जा रहे हैं देख कितना है कितना कच्रा और मड़े है रोड़ पे कि अब देख सकते हो बाढ़ ही बाढ़ है और यहां से साथ यह बोल रहे हैं कि हम लाला टोला में इंटे कर चुके हैं जहां जीपीजी के घर था वह नजदी की बहुत समीब और आपके सामने में टेष्ट वीडियो में आने बाला है अच्छा एक रूट जो यहां से में रू दोस्तों आप देख रूट पानी पानी आपको दिखेगा इधर पानी है और इधर भी पानी है अब देखो इधर में सामने भी पानी है अब देखे इधर पानी-पानी आप अब दोस्तों में ट्रस्त का गेट आपको दिखा रहा हूं अब यह जो गेट है यही ट्रस्ट है और यहीए गेट है अचलिए अब अब अंदर लेके चलते हैं अब जुसमें यह पानी देख रहा हो यह तर से एक खाली अस्था ने जहां पर फूल पूथ लगाने के लिए उस प्रवाइम पने इसमें भी देख रहा हूं फुरा पानी गंदा ने दीका पानी भरा हुगा है अब यह यह जो ट्रस्ट पे जायेगा है चलिए हम कि दोस्तों ट्रस्ट पे आ गए हैं आपको सामने दीख रहा होगा ट्रस्ट कि यहां से पैदल चलना पड़ेगा कि गाड़ी चलिए जाएगी पता नहीं है वह नुद्यास पुछी क्या है कि गाड़ी तो गई है वो चलिए चलता है हलिए पानी में इस लटो लेते लेका पूरा जैतर लेते रहिए गाएगा तुछ पानी में हम अचते आ दिखीए गारी five अ कि आए 됐zil और निँ निकल गए पानी से बहर belly कि दोस्तों यह ट्रस्ट है और इसके अंदर में क्या क्या है हम आपको दिखाते हैं अपने वीडियो में आए चलते अंदर में और दिखाते हैं कि इसमें क्या क्या है इसमें अंदर में अच्छा आप देखें इसके इसके इंटरेंस कैसा है मैं आपको दिखाता हूं यह तो सामने में आपको JPG का एक statue दिखेगा यह एक JPG का एक statue है किजर में है लाइबरीडी आईए अब दो खिया यह बर्सात के कारण पूरा पानी-पानी हो रहा है यह मुर्ती तंबे का है ना अब यह वाला नहीं सायद यह वाला तांबे का नीव हो भी सकता है पता नितरी चली चली शेक लिए यह JPG की मुर्ती को यहां पर रखा हुगा है देखिए और पीछे में भी चोटा साउन का हाख मुर्ती है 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 जा इस अब जाए डीमिट्टी को मुथी लग रहा हमें सेमेंट का है ना कि हमाइसे मेलका मेतल का निया है आज अब दिखाते हैं लाइबरेरी आपको दो आजहए हैं अब हम लेशुते हैं लेशिम्ट काहां करें तो यह जो निया जीपीजी के ट्रस्ट बनाएवाई ट्रस्ट दस्तों तो यह पुस्तकाले है जो इस ट्रस्ट के बिल्डिंग में है लाइबरेजी तुम आपको लाइबरेजी दुखमाते हैं जितने भी यहां पोश्टर लगे में आप देख सकते यह सब जेपीजी के हैं और हुँए आप देखिए अब देखो यह सब किताबं आओ किताफियं है है क्योyor सीजी क्प्रव सब् Lastya यहां पर किताब उसकितला किताब इंग कंठेल इंग उसम्राइब कोड़ किताब स sommes da तो इस ट्रस्ट में और क्या क्या है अच्छा वो कहां पर है आई यह उपर चलते हैं वहां के इसा बना हुआ ओ जो जेपी जी को जो घर है वो यहीं पर है ठीक है लेकिन वगर इस बीर्डिंग में एक दूसरे बीदिंग में बाजू में बगर में वे इस बीडियो में म Kerry ठोली में हम आपको दिखायें वर देखते हैं जोटेर्ग क्या क्या है कैसे डावा है अधरे दोस्ते अब हम आपको दिखाते हैं उनका ओरिजिनल भर डोसे यहां आपको दिखाते हैं लोगत देख चलते हैं है कि दोखर यहांपर भी बाढ़ का पानी कितब भरा हुआ आप देख सकते हैं आप पानी कंदर है चल रहा हुँ आपको पानी है यहां पर कि वी आपको ओंगा नहीं दिखाऊँगा कैसा ज अ खालो अ कर देखीए दूसरे वाली बीडिंग कर यह है यहई इस हित में चारो तरब बाढ़ का पानी आ चुका है गंगा ने दीका पानी हर जिगव आई ये दूसरे बिल्डिंग में ले चलते हैं ये रहा गेट दूसरे बिल्डिंग का और इसका अंदर हम चलते हैं आई ये कि हुआ है है हमिगसते अंदर से जाने के समें है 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 कि देख लिजे यह पित्रिग फ्यक्ते बहुत बड़ा सुमीफि लगा वाक शंद्रिब्सक्सक्राइल के सब्सक्ना पारे इनका है जो और बिलकुन मेटल का मुर्तिय उन्हें को फोग पाट लोहा का बना हुगा है अदूसरी फाल larger है इस दूसरी बिल्डिंऍG है और वह गोर्ण वाइट बीर्डे जिन देख रहा हैatar इसमें के पूस्त काल जो में ट्रेस्ट का बिल्डिंग यहीं है, मतलब एक तरह साब बोल सब्डों ट्रेस्ट का बिल्डिंग में है, तक इसमें उनका घर जो पुराना घर वो सब संग्रहित करकर रखा हुआ है, किस तरह को च्छति हानी ना पोँचे, इसमें लिफ्ट पर लगा हो आप देख सकत पर लाता हूँ आपको है अब इसमा को आप यह देखिये यह देख ये दिवाले आपको दीख हरा यह पुरानी पुरानी दिवाली मिट्टर यह जेपीजी का असली भर है औरिजिनल भर Muslims जो है यह जेपीजी का जिसको इस टर्स्ट में ने शंग्रहित करके रखां हुआ है क्थे इसंद्राइन कि रस्ता रहे हैं कि यह देख रेकरते हैं इस कर दा यह जो भी पिए यह ज,,, उखिये जो,, Curry, तूख भी event, तूख भी गश्योंगा、 12 कि अदिधा प्रभाज प्रिति भावन लाइब्रेरी आई इस अंदर चलते हैं देखिए आप मत तो 45 साल से ही आप रहे ना बार आप निया अधा अधा दिखावाद दोस्तों आप देखें जो भी लिखावाद दोस्तों आप देख रहें सामने दिवाल पर इजे परकाश अपने हाथ से लिखे हुए थे जिसको बड़ा करके यहां पर दिवाल पर लगाया गया है अपने हाथ से लिखे थे ना और यह चौकी कैसा यह उसी टाइम का है अब तेक्सको कितना संभाल कि यह चेर उनका है वो चेर जिसको किसे टाइम जे पीजी बैठा करते थे वही चेर है अई और दिखाते हम घर का इदे कि घर जैसा था पहले भी अभी उसी तरह का सेम टूसेम रखावाए यहां पर आई आप आई यहां पर ट्रस्ट में घूमें और देखे कि वो कैसे यहां यहां बापु लिखा हुआ है इस घर में जितना भी इठ है जो भी इठ गर में लगावाज सब मतल इसी नाम का इठ लगावा घर में जिससे घर बना हुआ है पहले का ही है दर्वाजा खिड की सब पहले का ही है यह रहा उनका दलान जहां उटते बैठते थे यह उटते बै दोस्तों यहां पर रूम में अब अब अंदर नहीं जा सकते इसमें ताला लगा वह लिगी आपको दिखाने कोशिच करते हैं ताला खुल रहा है तो जो भी हम अब भुमारे ने यहां का ओरिजनल घर जेपी जी का तो तो कहां सोते थी जो पलंग है जो इस घर में मत्त इस र तो आप देखों लिखाओ आ याइब प्रभासमिधी भावन शिताबदिरा लाला तोला और जी हम अभी लाला तोला में ही खड़े हैं अब पता रहें कि लाला टोला इस दाबदिरा के गाउं तोला है उनका यह उनका उरिजनल कमरा है उस टाइम का आप सुझ सकते हो यह आप पलेंग उनका जहां वो शोते थे हैं शबाजी भाट करें आप मस्टाराब करें यह रूम करने का विस्राम करी था उनका और यह कमरक कैसा है अच्छा जो भी समान है सब रखावा इसमें तो दोस्तों यहीं घर है उनका कि अब देख सकते हो यह अभी भी उनका फोटो भी रहे हैं यहां पर रखा हुआ है लगाया हुआ है कि अब दोस्तों कमरा प्योंको दिखाते हैं बाहर में कि अब यह जो कमरा है तो अच्छा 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 कर दोस्तों कि अच्छा कि अच्छा कर दोस्तों कर दोस्तों यहीद ईनके लुग को ब्ठक कमराएं इसमाटा कि अच्छा इनके आघ जब गुत्करा बहत बाटी आज दोस्तों यह वही दिवाल है जो मैं आपको उधर से दिखा रहा था देख सकते हो उनका घर का दिवाल यह है और यह घर मुझे लगता है कि समहाल कर रखा हुआका आप यह जब भी आएंगे के उनका घर को देख सकते हैं जो यहाँ झाल पिजिका जो भी सना था यही था कि अब बिल्टिंग अंदर चलते हैं तो दोस्तों यह था जै प्रकाष जी का पाउन जो है उनको जो भी सच्ची है तो मैंने बोला था को कि उनसे आपका मुलकात करवाऊंगा तो चलिए उनकाफिस में चलते हैं और देखते हैं वहाँ वह हैं कि नहीं है तो मैं आपको उनसे बात करवाता हूं आईए और यह उनका उफिस है तो उनका नाम है अलोग सिंग मैं उनसे अपको मुलकात करवाता हूं चलिए तो यह हमारे सचीव हैं इस ट्रस्ट का आप देख सकते हूं वहाँ पर लिखावा है जे प्रभा प्रतिष्ठान सचीव अलोग सिंग् तो हम आप से इनसे बात करवाते हैं रूबरू करवाते हैं कबसे मतलों कि जो इत्रस्ट में मानुब हो राका कबसी हो निमाई इसाट हो यहाँ पर यहां तो बहुत बात में हुआ दूहज्जार दो के आसपास से शुरू हुआ यहां क्योंकि पहले इचंद्र से खड़ य यहां इस जमीन को देख गए थे उनका परियास था राम बहादूर सिंग उनको लाए थे यहां जे परकार जी के चचेरे भाई जो कमला चरम बर्मा हैं उनसे बात हुआ था लेकिन काम किसी भेई तरह रूख गया इसके पहले भी एक बार जब जनतापाटी के सरकार थी तो रामाइन जी जीवनदानी और समाजबादी लोग इस जन्गा तो उनका पिचा धरा क्या था उनका अपने गहां से बहुत लगाओ था और वे लोग तो उनका जनम से लिए यहां थोड़ा यहां से आगे कटाओ के कारण थोड़ा यह लोग पीछे आये हैं उनका पैतरी कावास सब यहीं है जेपी इन्हें अपना घर उन्हें सबावन में यह लगवक पचास बड़स के थे तो उन्हें अपना खेती पर गए कुछ गाओं के भुमिहीनों को जमीन दिये उनको बसाए और बिना जाती बेरादिरी के उचाते क्या थे करना का उचाते उनका समाजी विचार यही था कि कास्टलेश सबसाइटी हो मैंने कोई जाति पात नहीं हो मैंने आरक्षन उरक्षन पर उनका सब्साइब सिधा विचार था कि जो गरीब है उसी को मिले कि हर जाती में कुछ लोग बहुत धनाध है तो बहुत गरीब है तो यही जेपरकास जी के विचार था वो जानते थे कि हमारे लाला परिवार में भी सभी लोग जैपरकास नारायन जैसा नहीं है वहीं कि सुनुसुन जी जैसे लोग हैं जो किसी तरह सिलाई उलाइक और क्या पंगी हो तो जैपरकास जी को उस्पष्ट विचार था कि जाती विडाद्री अमत नहीं थे यह प्रकास नहीं कि ऐसे देकर नहीं तो सब्सक्राइब हैं वह यहीं मामते थे कि एक अमीर जाती है और एक गरीब दोनों आजमी समन्यव से ही कोई विवस्था कर सकता है अन्य था मारकार्ट क्योंकि वह मार्स बादी विचार के थे मार्स और लेलीन से प् अपना जीवन सुरू किया तो उन्हों सबसे पहले उन्होंने अपना रखा कि मार्स बाद तो खुद अपने छात्रों के साथ कहीं रास्ता का निर्मान कर देना कहीं किसी का गरी बस्ती में जाकर वहां देखना सबके वे अच्छा तरह से सर्वे करते थे उनका एक अलग कर किसी का जाता है उसके बाद ओ क्या क्या परकिरिया है क्यों कि वो समाजी काड़ से कर रहे थे लोके बाद तो धुल फैर डुन्या में नहीं रहे हैं उनका अपना जो ट्रॉस्ट को हाना करना चाहते हैं तो यह गांधी विनोबा जैपरकाइज तीन आडमिया ऐसे हैं सक्स जो मानिराजनीती से दूर हटकर भी अपना काम ट्रस्ट के माध्याम से शंस्था के माध्याम से यावन गांधी बादी बिचार दारा के वह करना है। गाउं के तरफ बहुत ध्यान दिये, वही तरफ ग्रामदान अंदोलन सब चला, बहुत उनके साथ जमीन भी मिला, भुदान अंदोलन उनका परकास अर थी के गंधी जी संपे थे बिनोगा भावे के, जेपी के ताइम में इसका भुदान अंदोलन का बहुत परभाव पला, बहुत से जमीनदार राजा महराजाओं ने, एक लाख कुछ एकर जमीन इनों को दाम दिये थे, अभी जहाँ भी जाईएगा, तो सोई-देसो एकर जमीन इजे परकास महरा इनके नाम पर, है, दोस्तों, ये रहे हैं, हमार से ची साथ अलोग सी, और इनका यही काना है, जो इतना ही, तो देखते हैं हमाँ व्लोग और अमार चैनल को भुजित कीजिये, पोकेट पिक्चर आज में इतना ही, मुश्वापाजाओं